एपिसोड की शुरुआत पावर के फ्लैशबैक से होती है। यहाँ पर फ्लैशबैक में पावर अपने कैट के साथ बिताए हुए वक्त को याद कर रही होती है। पावर कैट को बचाने के लिए सैर की तरफ़ जाता है, लेकिन उसका पैर ज़मीन से टकराता और वो बेहोश हो जाती है। लेकिन जब पावर की आँखें खुलती हैं तो वो Denji की गोद में होती है और कैट उसके पास होती है। Denji से पावर माफ़ी मांगती है और बोलते कि मैंने तुम्हें मारने की कोशिश की, फिर भी तुमने मेरी जान बचाई, क्यों? Denji पावर की खजाने की तरफ़ पॉइंट आउट करता है। पावर बोलते क्या वाहियात रीजन है, लेकिन तुमने अपना काम पूरा किया, तुम मेरी छाती दबा सकते हो। Denji खुश हो जाता है, लेकिन तभी वहाँ पे लीच डेविल पहुँचती है और Denji का हाथ खा जाती है। Denji पावर से पूछता है, क्या तुम हिल सकते हो? जिस पर पावर मना करती है। यहाँ पर पावर बोलती है कि तुम मेरी कैट को लेकर यहाँ से निकल जाओ प्लीज़ Denji. Denji डोरी खींचकर चैनशो में ट्रांसफॉर्म होने की कोशिश करता है, लेकिन Denji का ज़्यादा खून निकल जाने की वजह से वो आधा ही ट्रांसफॉर्म हो पाता है। Denji को देखकर लीच डेविल बोलते हैं, तुमने बैड डेविल को मारा, तुम तो बहुत क्यूट हो, तुम जा सकते हो। जिस पर Denji बोलता पर उनका क्या? लीच डेविल बोलते उन्हें मरना होगा। जिस पर Denji लड़ने के लिए तैयार हो जाता है और Denji लड़ते हुए बोलता है कि मेरे दबाए बिना उसे कोई भी हाथ नहीं लगा सकता है, लेकिन Denji पर लीच डेविल भारी पड़ती है और वो Denji को मारने ही वाली होती है। तभी आकर आकी फॉक्स डेविल की मदद से Denji को बचा लेता है। फॉक्स डेविल लीच डेविल को खा जाती है, जिसके बाद आकी Denji को तुरंत हॉस्पिटल ले जाता है। हॉस्पिटल में आकी Denji को बताता है कि तुम्हारा हाथ हमें मिल गया था तो हमने उसे तुम्हारे हाथ के साथ जोड़ दिया और डीमन पावर की वजह से तुम पूरी तरीके से ठीक हो चुके हो। Denji पूछता है पर वो क्या था जिस पर Denji को आकी बताता है वो फॉक्स डेविल था जिसके साथ मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया है। Devil Hunter devils की पावर का इस्तेमाल करने के लिए उनसे कॉन्ट्रैक्ट बनाता है। मैंने फॉक्स डेविल से कॉन्ट्रैक्ट बनाया और इस बार मैंने उसे अपनी स्किन खाने दी और Denji हमें सीसीटीवी फुटेज से पता चला है कि तुम्हें पावर बैड डेविल तक लेके गई थी, उसने तुम्हें मारने की कोशिश की है। जिस पर Denji बोलता है मुझे तो ऐसा कुछ याद नहीं आ रहा। आकी बोलता है कि Denji तुमने बेशक लोगों की मदद की है, लेकिन अगर मैंने छानबीन की और अपनी रिपोर्ट बड़े लोगों तक पहुंचाता हूं तो पावर और तुम्हें खत्म कर दिया जाएगा। पर Denji मैं तुम्हें बचा सकता हूं, पर तुम्हें बस वैसा ही करना होगा जैसा कि मैं तुमसे कहूं। Denji बोलता है ठीक है, मैं मानता हूं कि मेरे सपने तुम्हारे जितने बड़े नहीं है, पर मैं भी अपने सपनों के लिए तुम्हारे जितना ही सीरियस हूँ। आकी जाते हुए बोलता हो सके तो थोड़ी सी तमीज सीख लो Denji. Denji बोलता मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा। जिसके बाद में पावर को दिखाया जाता है। पावर बोलती है मैंने कहा था ना इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है, तो कृपया करके अब मेरी हथकड़ियां खोल दो। आज के एपिसोड में हमें नए कैरेक्टर हिमेनो को दिखाया जाता है। हिमेनो बोलती है कि अब पावर जो भी करेगी उसकी जिम्मेदार तुम होगे। आकी बोलता है कि हर इंसान डेविल हो या फींड, सभी को दूसरा मौका जरूर मिलना चाहिए। जिसके बाद हमें आकी को सीधा माकिमा के ऑफिस में दिखाया जाता है। आकी अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हुए बताता है कि पावर और Denji by mistake bad devil तक पहुंच गए थे, लेकिन Denji ने chainsaw का इस्तेमाल करके बैड डेविल को खत्म कर दिया। लेकिन तभी ली डेविल ने उन पर हमला किया, लेकिन डिवीजन फोर ने उन्हें भी निपटा दिया। जिस पर माकिमा बोलती है पर आकी अपने दिए हुए एरिया से बाहर जाना नियमों के खिलाफ है। तो फिर Denji और पावर वहां तक पहुंचे कैसे? जिस पर आकी बोलता है कि हम इस बात को भी नजरअंदाज नहीं कर सकते कि बैड डेविल और लीच डेविल को Denji ने बाखूबी टक्कर दी है और लड़ाई के बीच किसी सिविलियन की जान भी नहीं गई है।
ये मेरी रिपोर्ट थी, अब मैं इजाजत चाहूंगा। माकिमा आकी से बोलते तुम्हें बदलाव आ रहे हैं आकी, क्या ये Denji की वजह से है? जिस पर आकी बोलता है शायद, और आकी वहां से निकल जाता है। फिर हमें अगला दिन दिखाया जाता है, आकी उठने के बाद Denji उठता है, लेकिन इस बार Denji बहुत ही जेंटली बिहेव करता है, लेकिन तभी कोई उनका दरवाजा जोर जोर से पीटने लगता है। आकी और Denji को समझ पाते इससे पहले ही दरवाजा तोड़कर वहां पर पावर पहुंचती है बोलते क्या बकवास दरवाजा है जो खुलता भी नहीं है।
और
पर तभी माकिमा आकी को कॉल करती है और बताती है आज के बाद से पावर तुम्हारे साथ रहेगी। आकी बोलता है कि तुम सारे पागलों को मेरे पास ही क्यों भेज रही हो माकिमा? माकिमा बोलती है आकी मुझे तुम पर सबसे ज्यादा विश्वास है और पावर ने बोला वो अच्छे से बिहेव करेगी। इतनी तारीफ सुनकर आकी भी राजी हो जाता है। हमें पावर को दिखाया जाता है जो खाना खाते समय खाने को फेंकती है, पर Denji उसे बीच में ही कैच कर लेता और बोलता कुछ तो इज्जत कर खाने की। डेविल कहीं कि यहाँ पर पावर जब बाथरूम में जाती है तो फ्लश करती ही नहीं है। पूछने पे पावर बोलते कि मैं बस खास मौके पे ही फ्लश करूंगी, जिससे Denji और आकी परेशान हो जाते हैं। आकी Denji को फंसी हुई पोटी साफ करने का काम देता है, लेकिन तभी वहां पर पावर आती है। पावर को देखकर Denji बोलता अब क्या चाहिए तुम्हें चुड़ैल। Denji को पावर अपने सौदे के बारे में याद दिलाती है। यहाँ पर Denji को पावर बोलते कि तुम तीन बार मेरी छाती को दबा सकते हो, पहला मेरी कैट बचाने के लिए, दूसरा मुझे बचाने के लिए, तीसरा उस कमीने बैड डेविल को मारने के लिए। यहाँ पर Denji पावर की तरफ देखता और बोलता मैं तो तुम्हें चुड़ैल समझता था, लेकिन तुम तो देवी हो। और इसके साथ ही दोस्तों ये एपिसोड ये पे खत्म हो जाता है। दोस्तों ये एपिसोड आपको कैसा लगे जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूले। यार वीडियो बनाने में बहुत टाइम और एफर्ट्स लगते हैं, तो प्लीज यार अपने छोटे भाई को सपोर्ट करो। सो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and sayonara.